हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का shreev Home Plan के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं हमारा आज का ये मॉडल। दोस्तों जो हमारा आज का ये मॉडल होने वाला है ये 30 फीट बाय 33 फीट में होने वाला है, जो कि हमने हमारे सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट से बनाया है, जिसमें आपको देखने को मिलने वाला है 2 bedroom, 1 kitchen, 1 combined toilet bathroom, veranda area, 2 wheeler plus 4 wheeler car parking plus staircase जो कि घर के अंदर से दिए गए हमने। तो फिर चलिए हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। पर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो फिर चलिए हमारा आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पे देखते रहे हो, हमारे आज के मॉडल का लुक कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि 30 बाय 33 फीट में होने वाला है। इसमें आपको 1 वरांडा एरिया, 2 bedroom, 1 kitchen, 1 combined toilet bathroom, 1 lobby area और स्टेयरकेस जो कि घर के अंदर से दिए गए हमने देखने को मिल जाते हैं, और साथ ही साथ कार पार्किंग एरिया देखने को मिल जाता है। तो वे चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे इस चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यार ये मॉडल बनाने के लिए बहुत टाइम लगता है। प्लीज़ यार एक सब्सक्रिप्शन बस कर दीजिए आप। तो फिर चलिए हमारा आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे फ्रंट साइड से देख पा रहे हो, फ्रंट साइड पे यहाँ पे आपको 2 व्हीलर प्लस 4 व्हीलर आप इजीली कार पार्क यहाँ पे कर सकते हो। ये जो साइज होने वाला है इसका साइज हमने 18 फीट बाय 9 फीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके ठीक राइट साइड में यहाँ पे जो रैंप होने वाला है, रैंप के ठीक राइट साइड पे आपको यहाँ पे 3 स्टेप्स देखने को मिल जाते हैं। ये 3 स्टेप्स से आपका एंट्रेंस होने वाला है और उसके राइट साइड पे हमने यहाँ पे गार्डनिंग का लुक कुछ इस तरह से दिया गया, पेड़ पौधे यहाँ पे लगा दिए गए, आप भी लगा सकते हैं, जो कि आपके घर को एक अच्छा और क्लासिक लुक देने वाला है। और ये जो विंडो देख पा रहे हैं, हमने टोटल घर में यहाँ पे विंडो जो है वो फोर बाय फोर के यूज किए गए हैं। किचन का जो डिफरेंस होने वाला है वो थ्री बाय हमने फोर का यूज किया गया है। और जो बाथरूम का जो विंडो होने वाला है वो हमने 2 फीट बाय 1 फीट 6 इंच कुछ इस तरह से यूज किया गया है। तो फिर चलिए यहाँ से आपका एंट्रेंस होने वाला है। एंटर करते ही आपको ये जो एरिया दिखता है ये आपका वरांडा या पोर्च बोल सकते हैं, ये पोर्च एरिया होने वाला है। इसकी जो साइज होने वाली है वो 13 फीट बाय 6 फीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद ठीक आपका एंट्रेंस होने वाला है घर के अंदर। घर के अंदर आप एंटर करते ही आपको ये लॉबी देखने को मिल जाती है। तो फिर ये जो है ये आपका डाइनिंग रूम, इसको डाइनिंग रूम की तरह यूज कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, इसको लिविंग रूम, हॉल अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। तो फिर इसकी जो साइज होने वाली है टोटल हमने इसको 13 फीट बाय 13 फीट में यहाँ पे आपको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। उसके ठीक राइट साइड में आपको ये बेडरूम देखने को मिल जाता है। ये फर्स्ट बेडरूम होने वाला है हमारा। इस, इसकी साइज जो है वो 12 फीट टोटल जो है वो 12 फीट बाय 13 फीट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ हमने यहाँ पे कंबाइंड टॉयलेट बाथरूम दिए गए हैं। इस टॉयलेट बाथरूम की जो साइज होने वाली है वो आपको six feet six feet by five feet यहाँ पे देखने को मिल जाती है। उसके बाद सेकंड बेडरूम जो होने वाला है वो 12 फीट बाय 13 फीट में हमने इसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है ये स्टेयरकेस देखने को मिल जाते हैं। स्टेयरकेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन होने वाला है वो आपको six feet by thirteen feet में यहाँ पे स्टेयरकेस का डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिल जाती है। और स्टेयरकेस की यहाँ पे आप यूटिलाइज कर सकते हैं इस एरिया को अपने तरीके से, सामान कुछ भी हो जो आप रखना चाहते हैं इजीली यहाँ पे रख सकते हो। और उसके साथ हमने यहाँ पे बड़ा सा किचन दिया गया है। किचन की जो साइज है वो आपको 12 फीट बाय 13 फीट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ हमने यहाँ पे टू विंडोज दिए गए हैं और ये जो है टोटल आपको टॉप साइड से कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ से जो स्टेयरकेस होने वाला है, स्टेयरकेस से आपका एंट्रेंस होने वाला है टेरेस में। तो फिर जैसे ही आप यहाँ से एंटर करते हैं टेरेस से, तो फिर टेरेस जो है वो आपको किस इस तरह से देखने को मिलने वाला है, जो कि काफी बेहतरीन और लाजवाब लुक देता है आपके इस घर को। तो फिर ये था हमारा आज का मॉडल। और अगर आपको हमारे मॉडल और ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम home design related video daily लाते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, and thanks for watching shreev home plan, and please subscribe.